हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? अब तो लगता है हम लोग चैप्टर का भी धीरे धीरे एंड होता जा रहा है और और आज का जो चैप्टर है class 8 के लिए pollution of air and water, heading से ही समझ में आ गई होगी बातचीत। पॉल्यूशन एकदम नेगेटिव टर्म, दिमाग में ऐसे ही सूट कर जाता है। This is negative term, that is pollution that affects our life. अरे भाई, any undesirable change, undesirable change समझते हो? वैसा चेंज जिसे हमारा लाइफ सूट नहीं करता हो, हमारे लाइफ को सूट नहीं करता हो। Any undesirable change that affects our life or any living organism that can be categorized to pollution. और ये पॉल्यूशन, ये पॉल्यूशन हमारा एयर में हो सकता है, वाटर में हो सकता है, सॉइल में हो सकता है। पॉल्यूशन का ढेर सारा रूप है, लेकिन तुम्हारे चैप्टर में जो मेंशन किया गया है वो हमें पढ़ना है, specially air and water pollution. तो पॉल्यूशन को हमने क्या कहा? एनी अनडिजायरेबल चेंज। किसमें चेंज होगा भाई? ये चेंज कहाँ होगा? इन आवर एनवायरनमेंट। और किस चीज में चेंज होगा? तो उसके फिजिकल नेचर में, उसके केमिकल नेचर में, हो सकता है उसके बायोलॉजिकल नेचर में। अगर चेंजेस हो रहे हैं और वे हमारे जीवन को प्रभावित कर रहे हैं, अनइजी बना रहे हैं, तो आप उसको क्या देना, sir these are categorized to pollution. अब सवाल है, ये पॉल्यूशन पैदा कैसे होता है? अरे भाई, जो इस सब्सटेंसेस के कारण, जिस सब्सटेंसेस के कारण ये परिस्थिति पैदा हुई है, उसको हम लोगों ने क्या नाम दिया? उसको हम लोगों ने नाम दिया पॉल्यूटेंट्स, जिसकी वजह से ये अनडिजायरेबल चेंज हो रहा है, उसको हम लोग क्या कहेंगे? पॉल्यूटेंट्स। आइए सबसे पहले हम लोग air pollution का बात करते हैं।
air pollution का ढेर सारा कारण है, नेचुरल कॉजेस, मैन मेड कॉजेस। आइए पहले आप लोग नेचुरल कॉजेज की बात करते हैं। Natural causes of air pollution. तो सबसे पहले मैंने किसका चर्चा किया? स्मोक फ्रॉम फॉरेस्ट फायर्स। आप लोगों ने पिछले वर्षों देखा है, स्पेशली यूरोपियन कंट्रीज में आज ये जंगलों में आग लगी हुई है, कई दिनों से आग लगी हुई है, भयानक आग लगी हुई है। और कल्पना करो कितना फ्यूम्स पैदा हुआ होगा, कितना स्मोक पैदा हुआ होगा, और वो सब हमारे एयर में मिक्स हो रहा है, हमारे एयर में पॉल्यूटेंट्स का परसेंटेज को बढ़ाने का काम कर रहा है। तो पहला कॉज हमने क्या दे दिया? Smoke from forest fire. दूसरा, डस्ट फ्रॉम डस्ट स्टॉर्म्स। आप कभी डेजर्ट एरिया में जाओ और जब कभी गर्मी के दिनों में स्पेशली जब आंधियां चलती हैं तो देखो पूरा वातावरण धूलमय हो जाता है। जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं पूरा ओपेक हो जाता है वातावरण। तो दूसरा हमारा कारण क्या हो गया? डस्ट फ्रॉम डस्ट स्टॉर्म्स। और तीसरा वोल्केनिक इरुप्शंस। ज्वालामुखी जब फटता है तो ढेर सारा टॉक्सिक गैसेस को बाहर रिलीज करता है, poisonous fumes from volcanic eruption. और साथ ही साथ एसिड्स, इतना राख निकलता है वातावरण में, आसमान में फैल जाता है, धुआं फैल जाता है, ताकि आसपास के एरिया को इवैक्यूएट करना पड़ता है। यह परिस्थिति पैदा हो जाती है कि आसपास में जो रहने वाले लोग हैं उन्हें सेफर प्लेस पे जाके शिफ्ट कर दिया जाता है। देखा, देखिए भाई, इसमें हमारा कंट्रोल नहीं है। ये नेचुरल कॉजेज में हमारा हमेशा इसे उल्टा नाता रहा है, इसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। ये प्रकृति का दिया हुआ जिसे हमें झेलना पड़ता है, मजबूरी में झेलना पड़ता है। लेकिन कुछ कॉजेज ऐसे हैं जो हमारे खुद बनाए गए हैं, जैसे man made causes of air pollution की जब हम बात करते हैं तो आइए पहले हम बात करते हैं burning of fossil fuel like coal, wood and dung cake. अरे फॉसिल फ्यूल में कौन कौन आएगा भाई? कोल एंड पेट्रोलियम। और आए तो जान रहे हो ये हमारा लाइफ लाइन बन चुका है। बिना डीजल, पेट्रोल और कोल की आज जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। आप देख लो, कोल हमारे थर्मल पावर का बेसिस बना हुआ है। वुड आज भी देख लो, मोस्टली डोमेस्टिक पर्पसेस के लिए, एनर्जी प्रोडक्शन के लिए हम वुड का इस्तेमाल करते हैं, डंग केक का इस्तेमाल करते हैं। पेट्रोलियम, आज यही स्थिति है, किसी देश की इकोनॉमी को गिरा भी देता है। इतनी भयानक, इसके इतने इतना डिपेंडेंट हो चुके हैं हम लोग। तो बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल्स पे के कारण जो air pollution, ये हमारा खुद का पैदा किया गया है। दूसरा कारण हमारा है रिलीज ऑफ सीएफसीज, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। इसका क्या यूज होता है सर? इसका यूज होता है कूलेंट के रूप में, रेफ्रिजरेटर्स में, एसी, फायर एक्सटिंग्विशर्स, एरोसोल्स, जो गैस रिलीज होते हैं और ये पॉल्यूशन फैलाने का काम करते हैं। ये ओजोन लेयर को नष्ट करने का काम करते हैं। अगला हमारा है कोल डस्ट और सस्पेंडेड पार्टिकल्स फ्रॉम माइनिंग। आप लोग कभी कोल माइनिंग एरिया गए हो? वहां का वातावरण देखो, अगर सफेद कपड़ा पहन के निकले हो तो शाम तक वो काला पड़ जाएगा। इतना सूट पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल हवा में फ्लोट करता रहता है, चारों ओर फॉगी, धुआं का वातावरण बना रहता है। किसकी वजह से भाई? कहीं कोयला नीचे अंडरग्राउंड आग लगी हुई है, ढेर सारी इंडस्ट्रीज है कोल बेस्ड, जिसके कारण पूरा वातावरण प्रदूषित हो चुका है। डिफॉरेस्टेशन, तुम तो जानते हो ना, फॉरेस्ट को प्यूरिफायर कहा जाता है। ये नेचर में O2 और CO2 गैस को बैलेंस करने का काम करता है। लेकिन आप क्या कर रहे हो भाई? आपने तो पेड़ों की अंधाधुंध कटाई कर दी है। अब CO2 गैस को कंज्यूम कौन करेगा? अरे भाई, प्लांट तो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में CO2 गैस का कंज्यूम करके O2 को रिलीज करता है। आपने तो पेड़ों की कटाई कर दी है, तो CO2 का कॉन्सेंट्रेशन तो वातावरण में बढ़ता चला जाएगा ना, और O2 का घटता चला जाएगा। फिर अपना है release of CO2, carbon monoxide, fly ash, smoke from power plant. आज भी हम जितना बिजली पैदा कर रहे हैं उसका आधार सबसे ज्यादा है थर्मल पावर प्लांट, कोयले पे बेस्ड है। कोयले को जला के हम बिजली पैदा कर रहे हैं, अपने जरूरत का सबसे ज्यादा परसेंटेज आज जो बिजली मिल रही है हमको वो थर्मल पावर से। तो भाई निश्चित है कोयला को जलाओगे तो CO2 तो बनेगा ही, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस तो बनेगा ही, फ्लाई एशेस के पार्टिकल्स तो बनेंगे।
और ये बनेंगे तो कहाँ फैलेंगे भाई, कहाँ जाएंगे ये? ये तो एयर में फैल में फैलने का काम करेंगे, एयर को पॉल्यूट करने का काम करेंगे। उसके बाद industrial emission of smoke and gases. आज इतनी सारी इंडस्ट्रीज लगी हुई है, हमारा इकोनॉमी डिपेंडेंट है वह इंडस्ट्रियलाइजेशन पे, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन। और जब आप <laughs> बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लगाते हो तो गैसेज का इमिशन तो होगा ही, स्मोक्स का इमिशन तो होगा ही, और जब इमिशन होगा इस तरह अनवांटेड गैसेज का तो वो तो पॉइजनस है ना। उसके बाद burning of petrol and diesel, petrol और डीजल में हमारा सल्फर का ऑक्साइड्स ये रिलीज होके वातावरण में मिक्स हो रहा है और हमारे पूरे वातावरण को प्रदूषित करने का काम कर रहा है। आप देखो ना दिल्ली का उठा के किस हद तक बढ़ चुकी है, पॉल्यूशन का रेट कितना बढ़ चुका है। वही अगर आप यूज करोगे पेट्रोलियम पदार्थों का तो इसके ऑक्साइड तो बनेंगे, और ये सल्फर के ऑक्साइड क्या करेंगे, एसिड रेन को जन्म देंगे। अरे air pollution के साथ साथ ये सॉइल को भी पॉल्यूट करने का काम करते हैं। तो आपने देखा what are the man made causes of air pollution. अब आइए एयर पॉल्यूटेंट्स किसकी वजह से पॉल्यूशन फैलता है। तो आइए सबसे पहला बात करते हैं हम कार्बन मोनोऑक्साइड। अरे भाई इसका निर्माण कैसे होता है? तो इनकम्प्लीट कंबशन, जब ऑक्सीजन का सप्लीमेंट पूरी तरह से नहीं मिल पाता है कंबस्टिबल सब्सटेंस को, ऑक्सीजन की पूरी सप्लाई नहीं हो पाती है, तो उस अवस्था में कार्बन मोनोऑक्साइड का गैस का रिलीज होता है, और ये काफी हार्मफुल गैसेस हैं, इसकी वजह से एयर पॉल्यूट होता है। सल्फर डाइऑक्साइड, मैंने कहा ना कि पेट्रोलियम पदार्थ को जलाओगे सल्फर का ऑक्साइड रिलीज होगा। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये भी पदार्थ रिलीज हो रहा है हमारा, बाय नेचर भी हो रहा है कि नाइट्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्शन करके, और फॉसिल फ्यूल्स के कारण भी हो रहा है। उसके बाद हमारा आ गया ओजोन, ओजोन की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड, तो आप तो जान ही रहे हो, किसी भी कंबस्टिबल सब्सटेंस को जलाइए CO2 गैस प्रोड्यूस होगा। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, मैंने कहा ना इसका यूज होता है कूलेंट में, एसी रेफ्रिजरेटर्स में, और ये एसपीएम suspended particles matter, ये सब सारे मिलके एयर को पॉल्यूट करने का काम करते हैं। ये सारे पार्टिकल्स हवा में फ्लोट करके या गैसेस मिक्स करके हमारे गैसेस एटमॉस्फेयर के नेचर को चेंज कर देते हैं, हमारे एनवायरनमेंट के नेचर को चेंज कर देते हैं। आइए, एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है हमारा एसिड रेन। जब लंबे समय तक बारिश नहीं हो और उसके बाद जब बारिश होती है तो देखो छोटे छोटे पौधों पे क्या स्थिति होती है, उसके पत्ते जल जाते हैं, ब्राउनिश कलर के हो जाते हैं। कभी सोचा है आपने ऐसा क्यों हुआ? अरे भाई, जब आप फॉसिल फ्यूल्स को जला रहे हो, पेट्रोलियम पदार्थ को जला रहे हो, तो किसका ऑक्साइड बनेगा? सल्फर का ऑक्साइड बनेगा, SO2 और SO3, नाइट्रोजन का ऑक्साइड्स बनेगा। और ये दोनों गैस रिलीज होके जब वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं तो क्या बनता है? सल्फ्यूरस एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरस एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड और nitric acid. And when these acids come in the form of rain, this is called acid rain. जब यही बारिश के साथ, बारिश के साथ जब ये पृथ्वी पे आती हैं, ये एसिड्स, डिसॉल्व एसिड्स, इसी को हमने क्या नाम दिया? Acid rain. When, फिर एसिड रेन के बारे में सुन लो, oxides of sulphur, oxides of nitrogen dissolve in rainwater and come to the earth in the form of rain. This is called acid rain. Harm effect of acid rain. सबसे पहला हमने कहा एसिड रेन के कारण क्या हो गया हमारा सर? सॉइल बिकम्स एसिडिक। अब लो हमारा एग्रीकल्चरल प्रभावित हो गया इससे। अगर ज्यादा सॉइल एसिडिक हो जाएगा तो प्रोडक्टिविटी पे प्रभाव पड़ेगा। दूसरा, कंटामिनेशन ऑफ लेक्स रिवर्स। अगर लेक और रिवर की पानी ज्यादा एसिडिक हो गई तो एक्वेटिक प्लांट्स एनिमल्स प्रभावित होगा हमारा। तीसरा, damage to leaves of plant and trees. मैंने कहा ना कि जब प्लांट्स के पत्तियों पे जब एसिड गिरेगा तो क्या होगा भाई, उसके सेल डेड हो गए कि नहीं? अब लो उसका फोटोसिंथेसिस का रेट गिर जाएगा।
उसके बाद damage to buildings, monuments and statue. बड़े बड़े बिल्डिंग्स, मोन्यूमेंट्स, स्टेच्यूज पे अगर ये गिरती है, अगर मान लो तो स्टोन का है, तो ये तो उल्टा रिश्ता है ना इसका। जैसे ही स्टोन पे एसिड डालोगे तो क्या हो जाएगा, वो वो केमिकल चेंज होगा ना। हमारा जो बिल्डिंग्स और जो मोन्यूमेंट्स हैं ये सारे डिग्रेड होते चले जाएंगे। Damage to steel bridge and railway lines. तुम तो जानते हो जितना फ्रेमवर्क बन रहा है स्पेशली सब आयरन वर्क्स का, आयरन एंड स्टील का, और जैसे एसिड से रिएक्शन करेगा वो आयरन क्या हो जाएगा, उसको eating off, eating off iron और स्टील, वो धीरे धीरे समाप्त होता चला जाएगा। और सबसे बड़ी बात कहता है अगर लंबे अंतराल के बाद बारिश हो तो रेन बाथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे आपने स्नान किया तो आपके स्किन पे रैशेज आ जाएंगे। और ये रैशेज किसकी वजह से आते हैं? Due to presence of acid. और इस रेन को क्या नाम दिया जाता है? एसिड रेन का नाम दिया जाता है। आइए, measures to control air pollution. अरे भाई ठीक है, पॉल्यूशन का रेट बढ़ रहा है, नेचुरल कॉजेज हैं, मैन मेड कॉजेज हैं, लेकिन फिर भी हमें तो सोचना पड़ेगा ना कि कैसे हम एयर के पॉल्यूशन को कंट्रोल करें। तो सबसे पहले हमने क्या कहा, यूज ओनली अनलीडेड पेट्रोल। आप चले जाओ पेट्रोल पंप पे, देखना एक पेट्रोल भी मिल रहा है, दूसरे जगह अनलीडेड पेट्रोल भी मिल रहा है। गवर्नमेंट प्रमोट कर रही है just use to unleaded petrol, क्योंकि लीड का एमिशन ये हार्मफुल है। दूसरा, यूज ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट। भाई आपको कहीं जाना है, मार्केट जाना है, इतनी सारी गाड़ियां चल रही हैं, मेट्रोज चल रही हैं, बसें चल रही हैं, आप उसका यूज करिए ना। हर काम के लिए अपने पर्सनल बाइक को निकालना, कार को निकालना, ये कहां तक ठीक है? अरे आपका <coughs> इकोनॉमी का भी बचत होगा, और दूसरी बात हम पेट्रोल को भी बचाने का काम करेंगे। तो use public transport. Burning of dry leaves, plastic should be discouraged. Generally हम लोग क्या करते हैं, ढेर सारा अगर पत्ता प्लास्टिक जमा हो जाता तो उसमें आग लगा देते हैं और कहते हैं हमें गार्बेज से मुक्ति मिल गई। लेकिन कभी आपने सोचा आपको गार्बेज से मुक्ति मिल गई, लेकिन आपने दूसरा क्या किया, आपने एयर को पॉल्यूट कर दिया।
आपने कभी सोचा कितना हार्मफुल गैसेज रिलीज हुए हैं इनसे, और वो सब वातावरण में मिक्स हो गए हैं। Pollution under control certificate should be mandatory. ये भाई चाहे जितने सारे व्हीकल्स हैं, इंडस्ट्रीज हैं, ये control, pollution under control certificate issue करना सबसे जरूरी है गवर्नमेंट के लिए कि भाई आप गैस का रिलीज तो कर रहे हो, आप उसको कंट्रोल करो, फिल्टर करने का काम करो, फिल्टर करने के बाद गैस को रिलीज करो। जितने सारे व्हीकल्स है उसमें देख लो रेट क्या है गैसेज के रिलीज का। तो ये सर्टिफिकेट इशू होने के बाद ही उसको जारी रखने का आदेश दिया जाए। उसके बाद है फॉर्म एन इन्वायरमेंट क्लब। लोगों में एक सोच विकसित करो, वातावरण को कैसे साफ किया जाए, कैसे हम प्लांटेशन को प्रमोट करें, ढेर सारे प्लांट्स लगाएं, कम से कम गंदगी फैलाएं, गार्बेज को जलाने का काम बंद करें, उसको कन्वर्ट करें मैन्योरिंग में, और जो नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस है सेंड टू रिसाइकलिंग। अगर ऐसी सोच पैदा करते हैं तो ये सार्थक प्रयास होगा। प्रेफर वॉकिंग और यूज बाइस्किल। अरे भाई जितना आप गाड़ी पर यूज करते हो साइकिलिंग करो ना, आपका फिटनेस भी बना रहेगा, और नहीं तो टहलने का, घूमने का काम करो। और सबसे लास्ट में कहा मैंने यूज ऑफ सीएनजी। सीएनजी मतलब compressed natural gas, clean fuel. अगर आप क्लीन फ्यूल का यूज करते हो, ये minimum evolution of harmful gases नहीं के बराबर होता है। आ, इस तरह से हम वातावरण को साफ रखने का काम करेंगे। तो these are the measures we are able to control air pollution. ये ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है सर? अरे ग्रीन हाउस इफेक्ट एक कंसेप्ट था, warming of earth surface due to trapping of solar radiations by CO2 and other gases. अगर वातावरण में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का परसेंटेज बढ़ रहा है, मीथेन गैस का <laughs> परसेंटेज बढ़ रहा है, सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स का परसेंटेज बढ़ रहा है, तो ये these gases are used to trap the solar radiations. और ये जब सोलर रेडिएशंस को ट्रैप करेंगे तो हमारा वातावरण क्या हो जाएगा? गर्म हो जाएगा। जनरली ये कंसेप्ट था ठंडे प्रदेशों के लिए, जहाँ ग्लास का हाउस बना के वहां के वातावरण के टेम्परेचर को बढ़ाने का काम करके फलों की या फूलों की खेती की जाती है। लेकिन अगर पूरे पृथ्वी के कॉन्टेक्स्ट में सोचो तुम, अगर पृथ्वी गर्म हो रही है, उसी को नाम हम लोगों ने क्या दिया? Global warming, gradual increase in overall temperature of earth atmosphere. हमारा गर्म हो रहा है वातावरण, हमारी पृथ्वी गर्म हो रही है, और इसके असर क्या है आप देख लो, harmful effects of global warming. सबसे पहले तो हमारा इंक्रीज ऑफ अर्थ टेम्परेचर, पृथ्वी का क्रमशः टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, भयानक गर्मी पड़ रही है। दूसरा, melting of glacier and ice caps, आप जाके देख लो, गंगोत्री के पास जो ग्लेशियर्स था वो लगभग बहुत दूर तक पिघल चुका है, आइस कैप्स पिघल चुके हैं, समुद्र का लेवल बढ़ रहा है। डेथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म, अगर ज्यादा टेम्परेचर बढ़ गया पृथ्वी का तो जो छोटे जीव है जो हाई टेम्परेचर को टॉलरेट नहीं कर सकते उनकी मौत हो जाएगी। एंड अफेक्ट्स क्लाइमेटिक चेंज, और हमारा क्लाइमेट किस कदर से प्रभावित हुआ ये तो जग जाहिर, ये तो दिख ही रहा है। आज मौसम पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो चुका है और उसके कारण हमारी जिंदगी प्रभावित हो रही है। तो आपने देखा what are the harm effects of global warming. अब हम air pollution के साथ साथ water pollution को भी पढ़ने का काम करेंगे। अगर सीधे सीधे में डिफाइनिंग कर, डिफाइन करना हो what is water pollution, तो आप क्या कहेंगे? Mixing of unwanted substances, toxic substances into the water that is unfit for use, उसको आप यूज नहीं कर सकते, तो वही तो हो गया water pollution. Water pollution के कारण क्या है sir? Causes of water pollution. तो अल्गल ब्लूम आपने देखा है पानी में, कभी कभी रेनी सीजन के बाद जब तुम जो डैम्प वाटर है जमा है तालाब का, नदी का कुछ पानी देखो तो हरा रंग का दिखता है। अरे पानी हरा रंग का होता है क्या? अरे इतना रैपिड ग्रोथ हुआ है अलगी का, अब उसी में वो सड़ेगा गलेगा, पूरे पदार्थ को क्या बना देगा? टॉक्सिक बना देगा। हो गया ना पॉल्यूट आपका वाटर। अनट्रीटेड सीवेज, हम लोग क्या करते हैं भाई, घरों में सारी गंदगी को जिसमें ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं, केमिकल सब्सटेंसेस हैं, और सबको सीधे रिलीज करके हम लोग वाटर बॉडीज में मिक्स कर देते हैं। ये भी एक वजह है <laughs> वाटर POLLUTION POLLUTION का। टॉक्सिक वेस्ट फ्रॉम फैक्ट्रीज, और जितना वेस्ट पदार्थ है फैक्ट्री का उसको हम क्या करते हैं, बाहर फेंक देते हैं। और कभी ये सोचा उसको कि बारिश के दिनों में जब वो वॉश आउट होके कहाँ जाएगा, तो वाटर बॉडीज में ही तो जाएगा। जैसे अगर उस पदार्थ की बात करें तो लीड, मरकरी, आर्सेनिक, ये सब क्रोनिक डिजीज को जन्म देते हैं। भाई कैसे कंट्रोल करें इसको? मिक्सिंग ऑफ ह्यूमन एक्सक्रीटा, आप देख लो हर एक घरों का बाथरूम, अब वो अपने पानी को रिलीज करके सीवर को निकाल मिक्स कर देते हैं, और वो फिर कहाँ बिना अनट्रीटेड कहाँ मिक्सिंग हो रहा है वाटर बॉडीज में। उसी के कारण जॉन्डिस, टाइफॉइड, कोलरा जैसा भयानक रोग फैलता रहता है। यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स, आज प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए किसान की निर्भरता फर्टिलाइजर्स पे ज्यादा हो गई है, ऑर्गेनिक मैन्योरिंग पे निर्भरता घटती जा रही है और फर्टिलाइजर्स पे बढ़ती जा रही है, केमिकल सब्सटेंसेस पे। पेस्टिसाइड्स का यूज बढ़ता जा रहा है, इंसेक्टिसाइड्स का यूज बढ़, और तुमको जान के आश्चर्य होगा कि these substances are non biodegradable, ये नष्ट नहीं होते। और जब नष्ट नहीं होते तो कहीं ना कहीं किसी रूप में जमा जरूर होंगे, और ये पानी में वॉश आउट होके फिर वाटर बॉडीज में जमा हो जाते हैं और वाटर पॉल्यूशन को जन्म देते हैं। तो देखा आपने वाटर पॉल्यूशन के कितने रास्ते हैं। Measure to reduce water pollution, पहला हमने कहा वाटर पॉल्यूशन को अगर चेक करना तो प्री डिस्पोजल ट्रीटमेंट, पहले भाई पानी की सफाई कर लो फ्रॉम वेस्ट। अगर फैक्ट्री से निकल रहा है तो उसको ट्रीट कर लो, शुद्ध कर लो, फिर उसको वाटर बॉडीज में मिक्स करना। दूसरा, minimal use of fertilizers and pesticides, कम से कम फर्टिलाइजर्स, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स का यूज करना चाहिए। हमारी निर्भरता किस पे होनी चाहिए? ऑर्गेनिक खाद पे होनी चाहिए, वर्मी कंपोस्टिंग पे होनी चाहिए जो बायोडिग्रेडेबल है। इन सारी चीजों पे कम से कम निर्भरता होनी चाहिए क्योंकि ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है। Avoid mixing of excreta with water. हम लोगों की टेंडेंसी बन गई है कि जो भी एक्सक्रीटिव वेस्ट है जाके वाटर बॉडीज में मिक्स कर दो, फेंक दो। सबसे आसान रास्ता यही है, इससे बचना चाहिए। एंड प्रॉपर सीवेज सिस्टम, और हमारे घरों से, नालियों से, शहरों से जो भी पानी निकलता है पहले उसका प्रॉपर रिफाइनिंग होना चाहिए, प्रॉपर फिल्ट्रेशन होना चाहिए, then you are able to mix the water. तो देखा आपने, इस तरह से वाटर पॉल्यूशन के लेवल को हम घटाने का काम कर सकते हैं।
अब देखो <laughs> बड़े बड़े शहरों में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस क्या करता है भाई, पहले पूरे शहर का गंदा पानी वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में पहले सफाई की जाती है, उस पानी का शुद्धिकरण किया जाता है फ्री फ्रॉम टॉक्सिक सब्सटेंसेस, और फिर उस वाटर बॉडीज को बाट कहाँ से भेज दिया जाता है उसे अनट्रीटेड वाटर को फॉर एग्रीकल्चरल पर्पसेस, और नहीं है तो फिर वो वाटर बॉडीज में मिक्स किया जा सकता है। लेकिन बिना वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के हम सीवेज वाटर का डिस्पोजल नहीं करें। अदरवाइज मान लेते हैं ये तो हाई स्केल पे, लार्ज स्केल पे होने वाले प्रैक्टिसेस हैं, लेकिन अगर अपने घरों में पानी को सेफ फॉर ड्रिंकिंग कैसे बना सकते हैं, तो सबसे पहले आप <laughs> बॉइलिंग कर लो, पानी का बॉइलिंग करो, जो भी जर्म्स वगैरह हैं वो मर जाएंगे। फिर क्या करो, फिल्ट्रेशन कर लो, पानी को छान के पियो, फिल्टर करके पियो। और फिर क्लोरिनेशन, और नहीं तो क्लोरीन का टैबलेट्स यूज करो, पानी में मिक्स कर दो, ताकि जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उसमें मर जाएंगे। Then you are able to drink. और वैसे ही पानी को हम लोग क्या बोलते हैं, वैसे ही हम नाम देते हैं पानी को potable water. Such water those are able to be drink can be used for drinking purposes. तो क्या कहोगे उसको, पोटेबल वाटर, हम उसको यूज कर सकते हैं। अब एक फिल्टर बनाना हो अपने घरों में तो कैसे बनाओगे, तो एक प्लास्टिक का बोतल ले लो, प्लास्टिक का एक बोतल ले लो भाई। अब बोतल लेने के बाद क्या किया हमने, एक piece of clean cloth, cotton का एक कपड़ा ले लो और उसमें रुई को डाल दो, एक लेयर बना के रुई को डाल दो। और जो भी गंदा, अगर सपोज, सपोज करो मडी वाटर है, हम फ्लडेड एरिया में घिरे हुए हैं, वो मडी वाटर को इसमें डाल दो और छोड़ दो, क्या हो जाएगा देखो तो आपका पानी कुछ हद तक फिल्टर्ड हो गया। देखा आपने कैसे आपने एक क्विक फिल्टर का निर्माण कर लिया। बस एक plastic bottle, a piece of clean cloth, कुछ कॉटन और मडी वाटर जिसको फिल्टर करना है।
आइए पॉल्यूशन से संबंधित दो केस स्टडी हम लोग करेंगे। पहला हमारा केस स्टडी क्या है? डिस्कलरेशन ऑफ ताजमहल। वही ताजमहल लोग कहते थे दुनिया का सातवां आश्चर्यजनक धरोहर है, ये देन है, एकदम दूध में नहाया हुआ, एकदम व्हाइट कलरेशन। लेकिन आज कहते हैं, मैंने तो अभी तक नहीं देखा है, लेकिन सुना तो जरूर है, वो हल्का पीला रंग का हो गया है उसका लेयर। क्यों भाई ऐसा क्यों हुआ? Beauty of the Taj vanishing, इसकी सुंदरता समाप्त होती जा रही है। व्हाइट कलर टर्निंग येलोइश, जो उजला जो दूध में नहाया हुआ था वो हल्का पीला होता जा रहा है। और इसको ये सब की वजह क्या है भाई? तो सल्फर और नाइट्रोजन का ऑक्साइड्स। वैसे तो ढेर सारे ऑक्साइड्स हैं, एसिड रेन जिम्मेवार है, स्पेशली सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स एसिड रेन को जन्म दे रहे हैं, जिसकी वजह से इसकी ब्यूटी नष्ट होती जा रही है। आप मथुरा का जो रिफाइनरी है, जो इंडस्ट्रीज है, उसकी वजह से भी ये प्रभावित हो रहा है। अरे भाई इसको मार्बल कैंसर भी कह रहे हैं। जो ताज जो अपना खराब हो रहा है, उसका मार्बल जो खराब हो रहा है, व्हाइट मार्बल, उसको किस नाम से पुकारते हैं? मार्बल कैंसर के नाम से। तो what are the preventive measures, कैसे रोक सकते हैं? तो भाई एलपीजी और सीएनजी जैसे क्लीन फ्यूल का यूज करो। हमारे सारे व्हीकल जो आसपास हैं वो सीएनजी का यूज करें। इसके कारण क्या होगा? कम से कम पॉल्यूटेंट्स पैदा होंगे। यूज अनलीडेड पेट्रोल और लास्ट में make the affected area as eco friend. हमारा ताजमहल का जो आसपास का एरिया होना चाहिए वो इको फ्रेंड होना चाहिए। मतलब इको फ्रेंड से मतलब हमारा, अरे ढेर सारा प्लांटेशन करिए, कम से कम गंदगी को फैलाइए। Industries should be ban on these areas. और सबसे बड़ी बात, लोगों में एक जागरूकता पैदा होनी चाहिए कि how to control the air and water pollution. दूसरा हमारा केस स्टडी है गंगा एक्शन प्लान। अरे भाई हम लोगों में हिंदू मतावलंबियों की मान्यता है कि गंगा शुद्धि प्रदान करती है, हमारे गंगा की जल सबसे निर्मल है, साफ है, लेकिन एक्सपेरिमेंटली सबसे गंदा, most polluted river of North India, उत्तरी भारत की सबसे गंदी नदी में से गिनती होती है गंगा नदी की।
तब सरकार ने गंगा एक्शन प्लान चलाया इन 1986 में, कैसे गंगा के पानी को शुद्ध किया जाए। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था गंगा एक्शन प्लान का? To improve the water quality. हम इतना वाटर की क्वालिटी को इंप्रूव कर दें। अरे भाई, कोरोना पीरियड में देखने को <laughs> मिला था कि गंगा कितनी शुद्ध हो गई है, कितनी साफ हो गई है, किनारे पे बड़ी बड़ी मछलियां तैर रही थी, पानी कितना साफ हो गया था। देखा आपने? अगर हम अपने एक्टिविटीज को कंट्रोल करें, हम गंगा नदी को साफ रख सकते हैं। And widespread movement is carried in UP and Bihar. Mostly UP और बिहार के लगभग बीचों बीच ये गंगा नदी बहती है, ढेर सारे एरियाज को कवर करते हैं। अगर वहां की सरकार, वहां के लोग अगर कॉन्शियस हो जाएं कि हमें गंगा नदी को प्रदूषित नहीं करना है, हमारी गंगा नदी साफ हो जाएगी। आज देखिए ना, लोग मरते हैं, डेड बॉडी जो होता है सीधे गंगा नदी में फेंक देते हैं, जानवर मरता है सीधे गंगा नदी में फेंक देते हैं, शहरों का जितना कचरा है गंगा नदी में मिक्स कर देते हैं। अरे हमारी गंगा नदी कैसे साफ रहेगी? तो एक अवेयरनेस पैदा करना होगा लोगों में कि हमें गंगा नदी को कैसे साफ रखना है। तो हमने दो केस स्टडी दिए का अध्ययन किया और उसका उद्देश्य क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था, एम क्या था? To discuss about air and water pollution. बच्चों, आपने देखा इसके कारण, इसके निदान, और आप खुद इस बारे में खुद एक प्रपोजल दो, इको फ्रेंड बनाओ, इको क्लब बनाओ and try to save water and clean the atmosphere. Thank you.